हेलो डियर स्टुडेंट्स मैं आपका मेंटोर अंकित गुपता यानि आपको केमिश्टी पढ़ाने वाला हूं किलास 11 की तो आप अभी तक सिर्फ साइन्स में तीन सब्जेक्ट पढ़ते दो भी कम्बाइन होके किलास 10 की फिजिक्स, केमिश्टी और बायो लेकिन अब किलास 11 में केमिश्टी अलग होगी फिजिक्स अलग होगी और बायो अलग होगी तो मैं यानि आपको केमिश्टी पढ़ाऊंगा और केमिश्टी में हम आज स्टार्ट करेंगे पहला चैप्टर Some basic concept of chemistry जैसा कि आपने सुना होगा बहुत से टीचर्स से कि class 9th कर दी हमें आता है तो class 11th भी हमें आता है हाँ थोड़े से basics class 9th की class 11th में यूज होते हैं इस chapter में भी यूज होगे जैसे कि आपने class 9th में पढ़ा था 그냥 atoms and molecules यहाँ पर आप उस chapter को atoms and molecules को some basic concept of chemistry में पढ़ेंगे आपने वहाँ पढ़ा था mole concept आप यहाँ भी mole concept पढ़ेंगे बस थोड़ा सा level up हो जाता है यहाँ पर इस बात को दिहान रखना और बाकी का chemistry बहुत ही आसान है बस आपको अच्छे से पढ़ना है दीरे दीरे पढ़ना है practice करते जाना है जितना मैं आपको करा रहा हूँ इतना करते जाओगे more than enough है इतना हो जाएगा तो आप यह मानलो आपको एक online का benefit मिल जाता है यहाँ पर तो मैं आपको इस chapter के बारे में बता देता हूँ some basic concept of chemistry में बहुत सारे terms पढ़ेंगे जैसे मैं आज आपको basics बताऊंगो states of matter solid liquid gas क्या होते होमोजीनेस mixture इन सब के बारे में अपन बात करेंगे फिर आप इसके बात पढ़ेंगे इसमें more concept भी पढ़ेंगे law of chemical combination भी पढ़ेंगे आप डाल्टन्स की theory भी पढ़ेंगे क्योंकि डाल्टन्स ने क्या बताया था atom is the smallest particle लेकिन ऐसा तो हुआ नहीं था वो तो गलत हो गए तो इनके बारे में भी आप detail में पढ़ोगे आप लिम्टिंग रेजेंट पढ़ोगे आप यहाँ पे concentration terms को भी पढ़ेंगे बड़े मज़ेदा तरीकी एक एक topic को पढ़ेंगे एक एक वीडियो को करेंगे आराम आराम से करते हुए अपन चलेंगे तो चलो हम start करते हैं अपना पहला chapter का पहला वीडियो यह states of matter पे लेकिन मैं states of matter को start करने से पहले मैं पहले आपको बता देता हूँ इस पहले chapter में थोड़ा सा chemistry के बारे में बता देता हूँ कि chemistry है क्या ठीक है कैसे chemistry को आपको करना है देखो आप देख रहे होगे यहाँ पे एक scientist साब है देखो उतल पुतल मची हुई है यहाँ पे ऐसे apparatus फेके जा इस पहले रहा है practicals भी करेंगे वहाँ भी आप सीख लेंगे इनको बहुत अच्छे से तो देखो आगे हम चलते हैं हम बात करते हैं यहाँ पर यहाँ पर लिखा हुआ है chemistry किसको डील करती है लिखा हुआ है chemistry deals with the study of element किसकी study करती है study of element कि study करता है जिसमें क्या होते atoms होते है molecules होते है compounds होते है ions होते है ठीक है ना इत्याद ETC अच्छा अब दियर chemical composition and characteristics structure and reaction इसी हो क्या बोलते हैं chemistry बोलते हैं अब देखो अब हम बात करें सिंपल सी यहाँ पर इन्हीं की study को हम क्या बोलते है chemistry बोलते हैं अभी हम बात करें दूसरी भी definition एक और बोल सकते हो आप chemistry also studies the chemical interaction chemical interaction बोले तो bonding ठीक है ना bonding की बात करें bonding between element atom and molecules मतलब bonding के बारे में भी हमें यह बताता है किस तरीके का chemical interaction हो रहा है पढ़ेंगे बहुत detail की हो जाईए बिल्कुल चुटकियों में बहुत ही सांदार बस जितना पढ़ा रहा हूं मैं फिर से वही बात रिपीट कर रहा हूं उसको बहुत ध्यान से और काईदे से आपको पढ़ते हुए जाना है इस बात का आपको ध्यान रखना है तो देखो यहां पे अब मैं बा बात करता हूं तो आपको पता है कि हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं स्टेट्स ऑफ मैंटर को यदि मैंटर की बात करें तो दो पार्ट में डिवाइड करते हैं सिंपल किस किस पार्ट में एक तो हम फिजिकली physically और एक chemically हम बात करेंगे chemically यदि बात की जाए physically और chemically divide करेंगे तो यदि यहाँ पर बात की जाती ही सबसे पहले तो matter होता क्या है matter आपको पता है जब कोई भी क्या होगा which having mass यसे पात क्या हो having mass and volume है ना उसे क्या बोलते थे matter बोलते थे और आपको ये भी पता है जो कुछ भी आप इन खुली हुई आँखों से देख पा रहे हैं वो सब क्या है matter है यानि आप ऐसा समझ लो आप पानी की bottle से लेके table, tv, fridge, कुछ भी even मैं खुद या आप खुद वो भी क्या है आप matter है और जो matter बनता है वो किस्से बनता है छोटे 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 टिनी पार्टिकल से मिलके matter बनता है और उन टिनी पार्टिकल को हम क्या बोलते हैं atom बोलते हैं ध्यान समझ ना उन टिनी पार्टिकल को हम atom बोलते हैं अब बच्चा यदि मैं पूछा जा है यहां पर एटम की definition बताओ तो बच्चा एटम की definition क्या बताएगा देखो एटम की definition बच्चा यह बताएगा atom is the smallest particle आपने ही पड़ी होती है लेकिन आप भूल जाते हैं कि atom is the smallest particle नहीं है जैसी atom को आप smallest particle बोलेंगे तो ये बात आपकी गलत हो जाएगी क्यों क्यों electron proton neutron वो भी तो smallest particle है तो atom तो आपका smallest particle नहीं हुआ आपको ऐसा बोलना था क्योंकि ये theory according to Dalton थी आप ऐसे बोलते according to Dalton atom is the smallest particle which participate in a chemical reaction तब आपकी definition सही होती ठीक है इस बात को ध्यान लगने इसको क्या बोलना है simple atom बोलना है और बहुत सारे atom मिलके क्या बनाते है matter बनाते है तो ये matter बनता है simple tinny particles से मिलके आपका क्या बनता है matter बनता है ठीक है ये वह वाला matter नहीं वहाँ कांड होगे matter है matter है वह व में पास volume होगा और mass होगा उसे क्या बोलेंगे उसे हम simple matter बोलेंगे एक बात और ध्यान लगना यदि मैं volume की बात करूँ तो volume किसे बोलोगे जो space को occupy करेगा उसे क्या बोलते है volume बोलते हैं जैसे मैं खड़ा हूँ मैं यहाँ पर जितना space occupy कर रहा हूँ यह volume है आपका यह pen है यदि यह pen मैंने यहाँ पर रख दे इस space को occupy कर रहा है जब space को occupy कर रहा है तो सही क्या बोलने हैं volume बोलने है तो I hope आपको volume की बात भी समझ में आ गई होगी तो मैं जैसा कि आपको बताया था मैंने matter को दो पार्ट में डिवाइड किया था physically और केमिकली तो physically में जब हम डिवाइड करते हैं तो simple करते हैं हम इसको solid solid liquid gas ठीक है और केमिकली किसे बोलते हैं केमिकली में बोलते हैं element compound और mixture आप ऐसे भी लिखते हो यहाँ पे समझना यहाँ पे आप ऐसे भी लिखते हो physically में आप ऐसे लिखते इस तरीके से भी करते हो, ठीक है, तो प्योर में भी दो आ जाते हैं, आपके element और एक compound, यह compound भी क्या होते हैं, प्योर ही होते हैं, simple सी बात समझना, अब देखो, यह बात तो clear होगे, हम यह के करके सारे terms को हम पढ़ेंगे, बहुत detail में पढ़ेंगे, ठीक है, तो देखो, यह हम देखें, matter की reference लिखी हुई है, जैसा कि मैंने बताया था, क्या बताया था, matter is anything that occupy space and has mass, है ना, क्या होगे, occupy space करेगा, और उसके पास क्या होगा, mass होगा, तो उसे क्या बोलेंगे हम, उसे हम simple matter बोलेंगे, यह मैंने भी बताया था, जैसे आप girl देख रहे होगे, यह table र आपकी matter है, जो जो, इस बात को ध्यान लगना, मतलब, जो जो हमें खुली वी आँखों से दिख रहा है, वो सब सागा का सारा matter है, ठीक है, इस बात की, यह बात तो clear होगी होगी होगी, अब देखो, अब मैं आगे भरता हूँ, जानते हैं थोड़ा सा, और आगे, अब हमन ही मैं बात करूँ यहाँ पे, solid की, liquid की और gas की, तो एक बात ध्यान रखना, जो solid होते हैं, यदि आप से पूचा जाए, जो solid होते हैं, solid में, जो intermolecular force of attraction होता है, is very high, क्या होता है, intermolecular, intermolecular force of attraction is very high, is very high, ठीक है, अब देखो, दूसरा liquid, liquid में क्या होता है, liquid में simple होता है, जो intermolecular force of attraction होता है, वो less than solid होता है, क्या होता है, less than solid, intermolecular force of attraction is less than solid, ठीक है, इस बात को जहां रखना, और gas के particle क्या होते हैं, यहाँ पे कोई intermolecular force of attraction नहीं होता है, क्या नहीं होता है, no force of attraction, no force of attraction, इस बात को ध्यान रखना, मतलब no force of attraction बोले तो, यहाँ पे कोई भी force of attraction नहीं होता है, आप ऐसे समझ सकते हो, यहाँ पे, जो solid होते हैं, बहुत ही संसकारी टाइप के होते हैं, कैसे होते हैं बहीं, संसकारी टाइप के होते हैं, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, संसकारी संसकारी मतलब समझते हो बोलो घए कि बापा ने बोला बेटा यहां बैटो बेटा वही बैठ गया और नहीं दर के मारे यह पापा से बहुत ज़्यादा पापा बहुत श्च्रिक्ट रहा है थी के बहुत श्टिक्ट इस तरीके से खड़े हैं अब बेटा यहां अब लिक्विड और अब लड़का अब लड़का आगिया सहर में अब सहर में आ अब तो फून पर बात होन लगी पापा ने उला बेटा क्या खाया वो सिंपल सा खाना पीना खाली है धीक है वो रोटी-ओटी खाली की सिंपल सा कम संसकारी हो जाएगा है क्योंकि अब सेर्वाले ओगए अब भापा से अब पहले तुम्हारे पिताजी से अब तुम्हारे क्या हुए अब क्या हूए अब क्या हुआ गैस गैस में कोई force of attraction नहीं है मतलब कोई force of attraction ही मतलब गा वारा है एक molecule यहां है तो एक molecule?" ऐसा ही कुछ बच्चे होते हैं जो पेलकूल mammy, papay की बात ही नहीं सुनते हैं मतलब यहां मतलब मइ पापा की बात नहीं सुनते हैं मतलब वह क्या होते हैं सिंपल सी, आप ऐसे समझ सकते हो, आवारा हवाका जोंका हूँ, ठीक है, तो आवारा, मतलब there are no force of attraction, between them, मतलब यहाँ पर force of attraction की बात माने, तो उन बच्चों को freedom है, total क्या है, freedom है, ठीक है, वो कहीं भी move कर सकते हैं, कहीं भी जा सकते हैं, वो अपनी life जी सकते हैं, वो अपने no restriction, तो इसी तरीके से यहाँ भी है, यहाँ भी gas के molecule में, कोई भी restriction नहीं होता है, वो एक molecule यहाँ होगा, तो एक molecule वहाँ होगा, एक molecule वहाँ होगा, एक molecule यहाँ होगा, लेकिन उनकी बीच में कोई भी force of attraction नहीं होगा, तो यह बात समझ में आई, तो एक बात ऐसे समझ सकते हो यह संसकारी जी हो गए यह ठोड़े कम संसकारी हो गए यह आभारा हो गए ठिक है मतलब यह आपके यहाँ पे पेता जी बोलते थे या पर कर देड और ज्यादा जब öğत ज्यादा फ्रीडम हो गया तो आप डेड से भी पॉप होगा है पॉप पॉप है ना इस तरीके से तो आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी तो यह सिंपल सा आप सॉलिल लिकुड गैस का यहां से एक्जामपल समझ सकते हैं अब देखो अब मैं बात कर रहा हूं यहां पर नेस्ट एक में इंपोर्टेंट बात होती है समझना है यहां पर एंट्रॉपी मीजर मेंट ओफ रेंडमनेस मीजर मेंट ओफ रेंडमनेस बोले तो इर्रेगुलर्टी क्या भाई इर्रेगुलर्टी मतलब इर्रेगुलर्टी बोले तो मतलब जितना ज्यादा इर्रेगुलर्टी होगा एंट्रॉपी उतनी ही ज्यादा होगी मतलब मैं ऐसा लिख सकता हूं कि इर्रेगुलर्टी या रेंडमनेस रेंडमनेस जतनी ज्यादा होगी उतनी ही ज्यादा क्या होगी आपकी एंट्रॉपी होगी क्या होगी वही एंट्रॉपी होगी इस बात को ध्यान लखना मतलब एक बात ध्यान लखना यदि आप से पूछा जाए अब सॉलिड लिक्विड गैस में किसकी एंट्रॉपी ज्यादा होगी तो अब आप बोलोगे कि गैस के मॉलीक्यूल में इर्रेगुलर्टी सबसे ज् होगी तो यहां पर आप सिंपल लिख सकते हो देखो क्या सॉलिड लिक्विड और गैस में आपकी एंट्रॉपी की बात की जाए तो गैस की एंट्रॉपी क्या होती है ज्यादा होती है क्योंकि इर्रेगुलर्टी क्या है सबसे ज्यादा है क्या है इर्रेगुलर्टी इजमूर ठीक है इस बात को ध्यान लगना अच्छा दी फोर्स ओप अट्रेक्शन की बात की जाए तो फोर्स ओप अट्रेक्शन किसका जादा होगा सॉलिड का फोर्स ओप अट्रेक्शन जादा होगा फोर्स ओप अट्रेक्शन ठीक है ये बात है हो गई अब मुझे एक बात बताना है यहाँ पे यदि आपसे question पूछा जाए एक question पूछा जाए कि why solids are rigid यदि एक question आजाए आपसे यह पूछ लिया जाए why solids are rigid यह लिख दिया मैंने why solids are rigid तो क्या answer दोगे आप इसका tell me क्या answer दोगे सोचो सोचो खुछ से सोचो तो आप क्या बोलोगे यहाँ पे आप यहाँ पे बोलोगे solid rigid क्यों होते हैं क्योंकि due to high due to more या high intermolecular force of attraction high force of attraction मतलब बहुत ज्यादा force of attraction होता है और जब force of attraction ज्यादा होगा तो क्या होगा बोलो तो simple सा वहाँ वह क्या होगे आपके rigid होंगे तो तो वो solid के particles क्या होते हैं बाइब्रेट होते हैं क्या होते हैं बाइब्रेट होते हैं इस बात को ध्यान रखना तो आई होप आपको यह बात के लिए होगी solid किसे बोलेंगे liquid किसे बोलेंगे और gas हम किसे बोलेंगे अब हम डिवाइड करते हैं केमिकली जदी केमिकली की बात की जाए तो मैंने बताया था matter को दो 파र्ट में करते हैं क्या mixture और अपका होता धो करते हैं हम कि अब मैटर को डिवाइड कर देंगे मिक्शर और प्योर सबस्टेंस में तो देखो मिक्शर मैटर को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया मिक्शर और प्योर सबस्टेंस और फिर मिक्शर को में दो पार्ट में होमोजीनियस हेटोजीनियस ठीक है और यह क्या ह हो गया एलिमेंट और कंपाउंड तो कुछ लोग बुक्स में ऐसा लिखा हुए आप ऐसा भी लिख सकते हो यह सा कुछ गरवड नहीं होगा आपको यह बात किलियर होगी अब मैं करके आपको एक्सप्रिम करता हूं मिक्सर क्या होते हैं सबको एक एक करके समस्ते चलते हैं तो जैसे मिक्शर की बात आ रही है देखो मिक्शर गोले तो आप देख रहूं में मैंगू सेक पी हो। तो mango से पी होगे, mango से क्या है, इतनी स्याइट', कैसे mixture है,凌 Caroline कैसे, मैं पूफ करता हूँ का सर, आप लोग सोच रही होगा, सर कैसे mixture है, देखो वजी, इसमें mango भी होता है पिलस सुगर भी होता है पिलस क्या होगा बोलो पिलस यहां पर milk भी होगा और कुछ water भी होगा milk plus water भी होगा तो यह क्या है मिक्शर जैसे आप घर में tea पी थे हो टी भी क्या है मिक्शर मतलब simple मिक्शर की मैं बात करूँ जब एक दो या दो से ज़्यादा compound आपस में mix किये जाते हैं तो उन्हें क्या बोलते हैं बोलो mixture बोलते हैं तो लिखा हुआ है यदि आप देखेंगे आपे mixture लिखा हुआ है क्या होगा जब आप दो two or more compound बोलो सब्स्टेंस को आपस में mix करेंगे ठीक है उसे तो क्या बनेगा mixture बनेगा जैसे एक्जामपल के लिए आप alloy ले सकते हो क्या ले सकते हो alloy समझते हो alloy जो mixture of metals बहुत सारी metals को mix कर देते हैं उसे हम alloy बोलते हैं अब आप ऐसे भी समझ सकते हो alloy हो गया दूसरा देखो sugar solution ले लो कैसे मालो यह beaker लिया, beaker में हमने क्या बरा, sugar को बरा, sorry water और water में क्या मिला दिया है sugar तो यह क्या है, यह भी mixture है, ठीक है न, mud water ले लो, ठीक है, mud मतलब mud plus water यह भी क्या है आपका, एक type का mixture है है न, तो salt solution बहुत सारी mixture है, आप देख तो general life में भी बहुत सारी mixture है, तो देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है when two or more substances mix with each other, जब हम दो या दो से ज़्यादा substance को mix कर देंगे आपस में, तो without participating in a chemical change, क्या और नहीं होगा, chemical change नहीं होगा, ठीक है न, क्या नहीं होगा, chemical change नहीं होगा, ठीक है न, without participating in a chemical change, the resulting substance is called a mixture, उसे क्या बोल रहे हैं, मिक्षर बोल रहे हैं, अब हमने mixture को फर्दर दो पार्ट में divide किया था, homogeneous और एक heterogeneous, यदि हम बात करें, यहाँ पे homogeneous mixture की, तो homogeneous में क्या होता है, simple सी बात होता है, same composition होता है, हर जगे, क्या होता है, same composition होता है, या आप ऐसे समझ सकते हो, क्या होता है, uniform, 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 mixture होता है, या uniform composition होता है, या uniformly mix होते हैं, इस तरीके से आप समझ सकते हो, ठीक है ना, composition, अब एक बात ध्यान अगना, हम homogeneous mixture को, नेगड़ आये से नहीं देख सकते हैं, हमें इसको इवन microscope से भी नहीं देख सकते हैं, जैसे कि आप example के लिए सकते हैं, जैसे salt solution ले ले ले, क्या लेले? salt solution, या आपने water लिया, water में किसको mix किया? simple salt को mix किया, तो आपका क्या बिल जाएगा, वो लो आपका solution बनेगा, वो आपका homogenius mixture होगा, कैसा होगा, salt solution हो गया, फिलश, ठीक है, फिलरस आपका हो गया simple, कौन सा, बोलो, शुगर solution हो गया, ये भी कैसे है हूँआजिनियस मिक्षर है सारे के सारे शुकर सोलूजर त्थिक है इस तरीके से आप समझ सकते हो तो अब आपको पता है जैसे मैं सोलूजर की यहाँ पर बात करूँ जो बनता है solution जो बनता है मैं simple सी बस एक बात बता रहूँ solution जो बनता है वो बनता है आपका simple solute plus solvent solvent क्या होता है ज्याद अमांट में होता है solute क्या होता है कम अमांट में होता है ज़से sugar solution हो गया तो sugar क्या हो गया वहाँ पे solute हो गया और solvent क्या हो गया आपका water हो गया, simple सा है, तो देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है, homogeneous mixture के दी मैं definition पढ़ूँ, तो लिखा हुआ है, homogeneous mixture is a mixture in which the composition is uniform throughout the mixture, मतला पूरे mixture में, जो composition क्या रहेगा, उनका uniform रहेगा, तो उसे हम simple क्या बोल रहे हैं, homogeneous mixture बोल रहे हैं, आप example में भी देख रहे हो, यहाँ प example है, ठीक है, अब देखो, अब मैं बात कर रहा हूँ, next चलता हूँ, यहाँ पे, heterogeneous mixture की बात करता हूँ, तो heterogeneous mixture क्या लेखा हुआ है, यदि आप देखोगे, तो a heterogeneous mixture is a mixture where the throughout the solution, the composition is not uniform, मैंने पहली बोला था, composition क्या नहीं होता, not uniform होता है, यानि non uniform composition होता है, जैसे, आप example ले सकते हो, यहाँ पे, mud water का, mud plus water का, बोलो भई clear, बोलना पड़ेगा, हाया न, जल्ली से बोलो भई clear, हाया न, ठीक है न, mud water हो गया, आप sand plus water ले सकते हो, ठीक है न, sand plus water ले सकते हो, यह सारे के सारे आपके क्या है, homo heterogeneous mixture के example है, तो I hope आपको clear हो गया होगा, तो heterogeneous वो किसी को नहीं जानता था, वो मायूस सा कहीं एक तरफ ऐसे पिलको down सा बैठा हुआ था, इस तरीके से, तो I hope आपको उस example से भी बाते के लिए हो गई होगी, अब देखो, मैं आगे बढ़ता हूँ, यह हमने homogenius की बात की, मैंने heterogeneous की बात की, अब मैं बात कर रहा हूँ, pure substance की, तो pure substance के भी बात की जाए, तो ध्यान समझना, pure substance उसे बोलते हैं, जो एक ही किस से बनाओ, एक ही kind के atom से मिलके बनाओ, या एक ही kind के particle से मिलके बनाओ, मतलब simple pure substance, हम उसे बोलेंगे, जो simple one kind of particle से मिलके बनाओ, ठीक है न, अब one kind of particle से मिलके बनाओ, है न, उसे हम क्या बोलने हैं, उसे हम simple pure substance बोलने हैं, लिखा हुआ भी है, pure substance are substances that are made up of only one kind of particle, and है जा, fixed or constant structure, और इसका क्या है, fixed or constant structure भी होना चाहिए, जैसे आप देख रहे हो, यहाँ पे copper है, ठीक है न, तो copper में क्य atom होगे, copper की atom होगे, आप iron की rod ले लो, ठीक है, आप iron की rod ले लो, तो iron में क्या होगे, simple Fe के atom होगे, सभी, एक kind क्या है, particles है, Fe, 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 इस तरीके से, तो I hope आपको pure substance भी के लिए हो रहा होगा, अब pure substance को हम फर्दर दो पार्ट में डिवाइड करते थे, एक था आप था थाप का element, और एक था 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 था, कंपॉंड, तो element किसे बोलते हैं, simple था समये होगे, यह क्या, किस से मिलके बना ऻोता है, यह simple मिलके बना होता है, एक kind के one kind of, यह भी same ही बात है, one kind of, एक бы है ऐटम से मिलके बना होता है, जैसे आपको भी मैंने example दिया था, Fe Rod का, मैंने आपको example दिया था copper rod का तो simple आपको क्या मिलेंगे हो आपको copper rod में copper copper मिलेंगे, fe में fe fe मिलेंगे, आप aluminium लोगे तो aluminium के atoms मिलेंगे, तो इसको हम simple बोल लाए है, element ठीक है न, क्योंकि aluminium में ऐसा तो है नहीं कि आप iron के ढूण लोगे नहीं भई, aluminium की rod में आपको aluminium के atom ही मिलेंगे जैसा कि आप देख भी रहो यहाँ पे यह copper लिया हुआ है, simple, ठीक है न तो इससे आप समझ सकते हो, इसमें जो आपके atoms होंगे, वो आपके copper ही copper के atoms होंगे इसी के साथ, अब हम चलते हैं element के बाद compound पे compound की जब हम बात करते हैं तो compound उसे बोलते हैं जो 2 या 2 से जादा different elements से क्या बनता है, मतलब क्या होता है, simple 2 or more element are combined are combined together 2 और 2 से जादा यदी element आपस में combine होते हैं, ठीक है, एक साथ उन्हें बोलते हैं compound और जो जब यह होते हैं combine आपस में तो यह fixed by mass कैसे होते हैं, बोलो by mass ऐसा नहीं है, mass उसनका fix होना चाहिए, मतलब mass बोले तो जैसे आपने water लिया, h2o h2o लिया, अब h2o में अब आप समझ नहीं आपे ठीक है ना, यदी मैं इसका ratio निकालू तो देखो क्या आएगा, simple 2 ratio 16 मतलब 1 ratio 8 अब आप 1 ratio 8 चाहे आप laboratory में बनाएं, चाहे आप घर में पानी बनाएं, चाहे आप समुद्र का पानी देखें, आप कोई भी पानी ले के आएं, इबेन आप चंद्रमा, आप मार्स कहीं से भी आप पानी ले के आएं, उनमें जो ratio होगा हमेशा वो बन ratio 8 ही रहेगा, मतलब क्या रहेगा oxygen और hydrogen का जो ratio रहेगा, बन ratio 8 ही रहेगा, चाहे आप एक चमच पानी ले या आप एक वाल्टी पानी ले ठीक है, ये बात के लिएर बोलना पड़ेगा वही के लिएर, हाँ या ना जल्दी से बोलो, अब देखो अब क्या होगा, एक लिखा हुआ है compound is a substance that contain atoms of two or more different elements and these atoms are chemically joined together, उन्हें क्या कर देते chemically joined together, लें by mass, इस बात को ध्यान रखना, compound जो बनता है, ऐसा नहीं है, यदि यदि अब mass fix रहेगा उनका, ठीक है ना अच्छा जयते CO2 हो गया, carbon dioxide यदि में इसका mass देखूं, जो 12 ratio यहाँ पे कितना हो गया, 32 यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा आपका simple, 4, 3, 12 ठीक है ना, और 4, 8 जा, 32, तो देखो, 3 ratio 8, अब आप कहीं से भी लाओ, carbon dioxide आपको अमेशा किस में मिलेगा 3 ratio 8 में ही मिलेगा, तो I hope आपको यह बात भी clear हो गई होगी बहुत ही अच्छे से, ठीक है अब आप अपनी study बिलकुल आराम से कर सकते हैं, और अभी भी आप टॉप बन सकते हैं, टॉपर बन सकते हैं, यह बात समझ दो, तो बस आप पढ़ते चले जाएं, पढ़ते चले जाएं, धीरे धीरे, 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 आपकी chemistry अच्छी होती चली जाएगी, कोई चीज समझ नहीं आ रही, आप पीछे जाएं, फिर से देखें, पीछे जाएं, फिर से देखें, ऐसी चलते चले जाएंगे, आपको clear होता हुआ, चला जाएगा, तो देखो, इसी के साथ, अब हम चलते हैं, nest बात करते हैं, अब जो मैं nest basic की बात कर रहा हूँ, है ना, वो मैं बात करूँ हूँ है, आपके kation और anion की, ध्यान से समझना, kation किसे बोलेंगे, anion किसे बोलेंगे, तो देखो, simple सी बात हैं, आपने पढ़ा होगा, class 9 में, जब kation किसे बोलते हैं, जब इलेक्तोन का loss होता है, जैसे मान लो कोई भी atom है, इस ने autocon का loss कर दिया, ठीक है ना, और जैसे यि लेक्तोन का loss करेगा, ठीक है, तो क्या बनेगा आपका, कटाइन बनेगा, क्या बनेगा, कटाइन बनेगा, अब क्या होगा, है ठीक है कटाइन मतलब positive charge होगा atom के पास क्या हुआ positive charge होगा अच्छा एनायन मतलब simple जब आपका electron का क्या कर लेगा वो gain कर ले यह से मालो neutral atom है कोई भी भी है यह ना बी ने क्या किया एक electron को gain कर लिया तो बी माइनस इसको क्या बोलने हम एनएन बोलने क्या बोलने है सिंपल ऐना तो देखो एक कटई और एक मीट बही Subscribe वो simple आपके यूनि पोजिटिव या कटायन बोलो या sodium है sodium ने एक electron का loss किया तो क्या बना Na plus plus electron इसको क्या बोलेंगे हम कटायन बोलेंगे या इसी को हम बोलते हैं simple यूनि पोजिटिव भी बोलते हैं यूनि पोजिटिव मतला समझते हो एक positive charge है क्या है भई एक positive charge है इसको क्या बोलेंगे यूनि पोजिटिव बोलो वही के लिए है ना अब अब देखो एक electron का loss कर लिया अब ध्यान समय रहे हो यह मैं basics बता रहा हूँ यहाँ पर क्या होगा आपको इस चीज़े सबज में आने चीए जब आप questions करोगे तो problem आती है यदि यह चीज़े पता नहीं होगी अब एक बात ध्यान लगना अब यहाँ पर आप देख रहे हो loss, gain क्यों चल ला है यह सब इसलिए चल ला है क्यों हर एक atom क्या होना चाता है stable state में होना चाता है जैसे आप से पूछा जाए आप क्यों पढ़ रहे हो तो आप simple बताओगे मुझे कि सर stable होने के लिए कि जौब लग जाएगी जौब लग जाएगी तो पैसा आएगा और जब पैसा आएगा तो आप stable हो जाएगे तो आप भी stability के लिए कर रहे हो इसी तरीके से chemistry में यह आपके atoms यह भी क्या होने चाहते हैं यह भी स्टे मोना चाहते जितने भी सभी एलीमेंटम सब इस्टे में उना सब बता देता हूं जब जब इनरीच होती है तब तब molecule atom जो भी है दुनिया में वो सब किस में आते हैं stable state में आते हैं इस बात को ध्यान लखना ठीक है अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ तो वो कौन सा bond बनाएंगे simple ionic bond बनाएंगे तो simple क्या हुआ जब आपका simple यहाँ पर electron का ट्रांसफर हुआ मतलब electron का ट्रांसफर बोले तो loss और gain हुआ जो electron का ट्रांसफर हो रहा है electron का ट्रांसफर हो रहा है वो भी किसकी वज़े से बोलो किसकी वज़े से loss और gain of electron इसी की वज़े से हो रहा है मतलब electron का loss भी हो रहा है और gain भी हो रहा है जब electron का loss और gain हो रहा है उसकी वज़े से electron ट्रांसफर हो रहा है अच्छा अब क्या हो रहा है यहाँ पर देखो इसक का वी ओक्टेट कंप्लीट है इनके बीच में कौन सा बॉन्ड मनता है आइनेक बॉन्ड मनता है जब भी आपको क्या मिलेगा जन्रली तब तब उनके बीच में क्या बनेगा आपको सिंपल आइनेक बॉन्ड मिलेगा ठीक है न मतलब आइनेक बॉन्ड बोले तो दो लो आइनेक बॉन्ड जिस जिस में आइनेक बॉन्ड मनेगा मतलब वो क्यासे होंगे वो आपके सिंपल आइनेक compound होंगे ठीक है ना जब जब आइनिक compound होंगे ठीक है इस बात को ध्यान लगए यह आपने class 10 में पढ़ाता है बहुत अच्छे से आइनिक compound अब हम समझते हैं थोड़ा आइनिक compound बनेगा कब तो देखो जो आइनिक compound बनता है ध्यान समझना यह metal और non-metal के बीच में बनता है ठीक है ना क्या बनता है आइनिक compound इस फॉर्म यह आइनिक bond इस फॉर्म क्योंगे यह एलेक्टोन मेटल एलेक्टोन का लॉस करेगी और नौन मेटल लेक्टोन गेन करेगी तो इनकी बीच में क्या आएगा एक एक फोर्स ऑप अट्रेक्शन आएगा तो देखो यहां पे पूछा जाया आपको ध्यान समझना जैसे आइनिक bond है तो बिट्वीन टू अपोचिटली चार्ज एटम जो आइनिक बनता है बिट्वीन आइनिक bond आर फॉर्म डॉर्म तूफॉर्म ठाबोगा बिट्वीन तो अपोचिटली चार्ग्टम बिट्वीन तूबीन 2 अपोचिटली चाइर्ज एटम है ना मतला आपोजितली चारज एटम मतलब सोचा जाए यहाँ पर आपोजितली चारज इमलग यह कटाइन होना चाहिए और एडार निर्वन चाहिए सिंपल जो इनिक मॉन्ड बनता है होता है सिंपल ट्रांस्फर ओफ यह Heatral transfer of electron तो समझना है यहाँ पर अब जब आपोजिटली चार्ज अटम में जैसे मालों एक कटाएन हो गया एने प्लस इसने electron गेन किया लॉस किया और सियल माइनस इसने electron गेन किया तो इनके बीच में क्या है जो force of attraction आता है तो अपोजिटली चार्ज एक्टम के बीच में तो वो आता है electrostatic electrostatic force of attraction जो कि क्या होता है बहुत ही strong होता है क्या होता है बहुत ही strong होता है मतलब यदि आप से पूछा जाए कि यहाँ पे इनके melting point boiling point कैसे होगे तो अब आप बोलोगे melting point और boiling point is high melting point and boiling point is high तो यह बात के लिए क्यों high होगा क्योंकि यहाँ पे due to strong force of attraction क्या होता है due to strong force of वो भी कौन सा force of attraction है electrostatic force of attraction इस बात को ध्यान रखना समझ लो यह चीज़ें basics में बहुत अच्छे से यूज होगे ही पूरी chemistry में अभी जब आप chemical bonding पढ़ोगे जब मैं आपको और detail में पढ़ाऊंगा अभी तो आप simple हो यहाँ पर कोवेलेंट बॉन्ड तो कोवेलेंट बॉन्ड हम उसे बोलते हैं समझो कोवेलेंट बॉन्ड किसे बोलेंगे कोवेलेंट बॉन्ड हम बोलते हैं mutual sharing sharing of electron between two atoms जब mutual sharing of electron होगा तो simple उसे क्या बोलेंगे बोलो उसे हम कोवेलेंट बॉन्ड बोलेंगे मतलब जैसे माल लो आपको कोई business डालना है क्या डालना है business डालना है तो आपके पास माल लो 1 lakh rupees है आपके friend के पास 1 lakh rupees है आप दोनों को business डालना है तो आप ने क्या किया वन लैक रूपीज आपने डाले बिजनिस में 1 lakh rupees उसने डाले मतलब क्या होगी बरावर की हिस्सेदार होगी ठीक है न तो यहां भी है ही होगा जब यहाँ पर electron की sharing जो होगी वो बराबर की इस्यदारी होगी एक electron की sharing भी होगी, दो electron की sharing भी होगी, तीन electron की sharing भी होगी लेकिन बराबर से, ऐसा नहीं कि एक atom ने एक electron दिया, दूसरी atom ने चार दिन नहीं बराबर 50-50% इस तरीके से आप समझ सकते हो अब देखो, एक बात दिया, mutual sharing की बन रहा है, दूसरी बात, जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर, simple as hydrogen है, ठीक है न, hydrogen क्या बनाएगा, इसके पास एक electron है, दूसरी hydrogen के पास भी एक electron है यहाँ आपस मैं क्या बना लेंगे, mutual sharing बना ली देखो, इस तरीके से यहाँ पर क्या हो रहा, mutual sharing of electron हो रहा है, ठीक है न, तो यह आपका बन गया hydrogen atom, ठीक है और इसके बीच में कौन सा bond है, यह आपका जो bond है, यह covalent bond है covalent bond, भाई देखो clear बोलो, यह बात clear आप लोगों को, अब देखो, यह तो मैंने simple covalent bond की भी बात बोलते अब एक बात और आती है, next point, coordinate bond, बहुत detail में पढ़ेंगे बाद में, बस मैं आपको थोड़ा सा hint दे रहा हूँ, जिससे आप जब books बगेरा पढ़े हैं, तो देखो, तो आपको problem ना है, क्योंकि class 10 तक तो कुछ chemistry थी नहीं, आपको भी पता है, simple science में 3, 4, sorry, 3, एक book थी, 3 branches थी, physics, chemistry, bio, तीनों ही उसी में थी, अब तो आपको different different पढ़ना पढ़ेगा वई, ये बात ध्यान दखना, अब chemistry बहुत detail में, अभी तो आपने कुछ पढ़े ही नहीं, अभी तक chemistry, थोड़ी से problems भी आई है, बस आपको हिम्मत नहीं आना है, आप थोड़ा थोड़ा पढ़ करने है, ये का octate complete है, क्या octate मतलब, fully filled, out of cell में, अब बी का octate क्या है, इनकम्पलीट है, मतलब या इनstable है, बी का octate क्या, incomplete है, तो ये क्या करेगा, electron को donate कर देगा, तो ये बी क्या हो जाएगा, स्टेब्ल हो जाएगा, ये बी stable है, जैसे समझो, coordinate भी बोलते है, इसी को हम वोलते हैं ड assumes याज छको करते हो टेल सबएने इस तर्फी समाझ sunny från कि करिए यासे आप मंदर जाते आप गवाँ से लेतरा तरहीं भल् Cinema प्रेक्षा निकाल लिए इसा तो है आप यांगा प्ल आपको वड़ी सुकून मिलता है च्ट्र 761 तो सिंप्ल यह एक बात और ध्यान लगना यहाँ पे इसको इस तरीके से भी रिप्रेजेंट करते हैं आप एक बात आओ जब आप मंदिर जाते हो मंदिर में दान करते हो पैसे को तो एक बात आपको सुकून मिलता है मंदिर मजजित कहीं भी आप जाते हो आप किसी को आप यह खाना खिला त था किसी को भी आपको दान करते हो तो आपके मन को सकून मिलता है, है ना आपके our parents को बहुत सकून मिलता है, यह ना एन आज जननत पाघए, ठीक है? तो जब तो इस ने रादम प्लूश। तो इस तरीके से आप समझ सकते हो जैसे मालो आपके दोस्त को पैसे की जरूरत है उसने बोला मुझे पचास रुपए दे तो आप तो पॉजिटिव में हो गया वह कैसा हो गया तुम्हारा क्यों अब उसको लोटाने पड़ेंगे ना 50 रुपए संपल सी राट तो इस तरीके से जी आप समझ सकते हों इसको इस तरीके से ऊज़िवेख्य वह लेटकरते हैं बहुत सारी बुक्स में वहत अच्छीए से पढ़ना गातो हलिए अब क्या वो देगो समाझना आप अप स्कून में आप किसी को जानते नहीं थे हाइह लो भी नीथी हूदो फिल भी है तो सिंपल आप ये थे समझumm जाने के बाद आपको बड़े बीजुटिफुल लोग मिले आप उनको क्या करने लगे ना पसंद करने लगे तो तो तेकर ईनल एक नहीं चार्चार थे, तो मतलब क्या हुआ, attraction मतलब प्यार हुआ, क्या हुआ, दोनों के बीच में प्यार हुआ, प्यार हुआ, एकरार हुआ, है ना, तो simple सी बात, जब attraction, जब जब attraction से बनता है, तो आपको पता है कौन सा बात, बनेगा, बोलो आइनिकवाइज मनेगा, तो डो अपोजिटली चार्ज है, तो प्यार होता है ना, जो स्कूल बाला प्यार, कॉलेज बाला प्यार, या कोई भी प्यार, ठीकर क्या होता है, attraction, ठीकर, तो simple attraction हो रहा है, मतलब attraction बोले त तो सिंपल यहांपे कौन्सा बहुत मनेगा i weak one भई अब अब प्यार हो गया एकरार के बाद फिर क्या हुआ अब भ recidladı है मैं तो आपसे सच्छा प्यार करती हूं एक सेक्टा सेक्टा तो फिर क्या हुआ उनके बीच में बोले नहीं काम करते साधी कर लेते हैं तो साधी कर ली मतलब mutual sharing हो गई है ना मतलब साधी गट बंदन गट बंदन तो गट बंदन हुआ तो क्या हो गया mutual sharing गई अब तो और मन में लड़ू फूटा वो लेक नहीं चार चार फूटे सर ठीक है फूटे भई तो देखो सिंपल क्या हो गया साधी हो गई सहरा पैनलिया लड़के ने बड़ा खुस है बड़ा आराम से बड़ा मुस्क्रा रहा है बड़ी आराम से ना तो यह क्या हो गई mutual sharing गट बंदन में आ गए ठीक है तो यहाँ पे जब आपकी mutual sharing हो रही है तो कौन्सा bond बन रहा है covalent bond बन रहा है ठीक है ना तो यह बात के लिए बोलो तो I hope आपको यह बात भी के लिए हो रही है तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं ठीक है तो आइनेक coordinate यह आप समझ गया होंगे ठीक है ना बहुत detail में समझ गया होंगे अब देखो तो अब हम आगे बरते हैं ने तो मैं मैंने आइनेक bond बता दिया, covalent बता दिया, coordinate बता दिया थोड़ी से मैं बातें और कर लेता हूं जैसे बच्चा क्या लिखता है जब आपको compound का formation करना होता है तो कैसे आप compound का formation करेंगे आपको copper sulphate लिखा हुआ में लिखिया आपको aluminium sulphate लिखा हुआ में लिखिया तो आप क aluminium sulphate लिखा है तो आपको पता हो चाहिए इसको क्या बोलते हैं aluminium sulphate किसे बोलते हैं SO4-2 ठीक है यह हो गया अब आपको पता है यह हमने sulphate लिख दिया तो अब क्या होता है यहाँ पर यहाँ पर simple क्या होता है समझे लो यहाँ पर अच्छे compound का formation कैसे करते हो आप तो यहाँ पर बहुत ज्यादा problem होती है बच्चे बनानी पाते हैं तो देखो यहाँ पर जब आप बनाओगे तो क्या बनेगा AL2 SO4 का whole thrice और जब भी आप बनाओगे तो यहाँ पर जो होता है यह क्या होता है magnitude में होता है यहाँ आपको यहाँ पर calcium sulphate बनाना है तो देखो आपको पता हो चार्ज किस पर कितना होता है sulphate माइनस टू ठीक है ना आपके दिमाग में आया मतलब आपने calcium CA plus 2 ठीक है cross multiply कर दिया तो क्या बन गया CA अब कुछ लोग CA2 SO4 का whole twice तो आप simplest whole number में लखोगे तो क्या आएगा CA SO4 आएगा calcium sulphate आ जाएगा इस तरीक से आप लिख दोगे जैसे मालों आपको aluminium oxide आ गया क्या गया aluminium oxide अब आपको पता हो चार्ज कितना होता है minus 2 aluminium पर कितना होता है बोलो simple यह होता है कितना plus 3 तो अब आप क्या करेंगे cross multiply करेंगे इस तरह तो क्या जाएगा AL-2 O-3 ठीक है अब जैसे मालों आप इसी तरीक सी करेंगे जैसे मालों आपको aluminium phosphate आ गया या आपको मालो sodium phosphate आ गया अब हमाँ पते ही निये phosphate ion का क्या होता है है तो phosphate ion पर जो charge होता है बोता है PO4 minus 2 यह phosphate होता है इसको क्या बोलते हैं phosphate आयन, लिक्ष देता हूँ मैं, ठीक है न, इसको क्या बोलते हैं, सल्फेट आयन, ठीक है न, इसको क्या बोलते हैं, किलोराइड आयन, मैं नाम लिक्ष दे रहा हूँ, किलोराइड, किलोराइड, आयन, ठीक है न, इसको क्या लिक्ते हैं, fluoride ion या bromide ion fluoride f-br-bromide ion जरूर लगाते हैं ठीक है ना i- ऐजाए जैसे iodide ठीक है इस बात को जयान लगना ठीक है तो देखो यहाँ पर phosphate ion है जैसे मालों मैं sodium phosphate बनाना है तो आपको पता होँँँ यह sodium पर charge कितना होता है फिलस बन phosphate पे कितना है minus 3 अब हम क्या करेंगे simple cross multiply करेंगे जब cross multiply करोगे तो क्या हैगा simple आएगा Na3PO4 का बस आगया Na3PO4 यह आगया sodium phosphate जैसे माल लो calcium phosphate आजयाता है calcium phosphate आपको बता है inamel होता है inamel समाज तो calcium phosphate inamel होता है दातों में जो परत जमती है यलो यलो वो क्या होती है simple आपका calcium phosphate ही होता है सबसे hardest substance होता है पूरी body में सबसे hardest substance इस बात को ध्यान लगना मुझे याद आ गया तो मैं दो calcium phosphate लग रहा है plus 2PO4 minus 3 cross multiply करो क्या हो जाएगा CA 3PO4 का whole twice इस तरीके से आप क्या बना लेगे formula of the compound बना लेगे मैं छोड़े तोड़े चीज़े बताई हैं आपको इसलिए बता रहा हूँ आएनिक compound किसे बोलते है coordinate सब कुछ बता दिया इसलिए मैंने formation of compound किस तरीके से आप compound का formation करेंगे इस तरीके से आप formation करेंगे हमें charge पता होना चीए ठीक है ना किस पे कितना charge है फिर तो बाखी का तो आप करी लोगे ठीक है जैसे NO3 हो गया NO3 nitrate क्या बोलते NO3 minus इसको बोलते nitrate iron ठीक है ना अब जैसे माल लो आपको potassium nitrate बनाना है तो इस पे क्या होगा प्लस चार्ज प्लस 1 NO3 minus 1 आपको इसी तरीके से आएगा chemistry में potassium nitrate अब आपको formula ही नहीं पता है ठीक है ना तो देखो KNO3 यह हो गया potassium nitrate इस तरीके से ठीक है यह सारे basics में बताता चला जारो है ना तो आपको यह बात भी clear होगी होगी आप calcium nitrate बहुत सारे magnesium nitrate जो compound बनाना चाहें वह आप बना सकते हैं ठीक है तो आपको इससे एक idea लग गया होगा इस तरीके से आपको करना है ठीक है class 9 का revision भी हो गया होगा आपने class 9 में बहुत अच्छे से इन चीजों को पढ़ा ह होगा अब देखो अब मैं next बात बता रहा हूँ बहुत ही important मैं यहाँ पे कुछ important anion की नाम लग देता हूँ जिससे आपको problem नहीं आईगी ठीक है ना तो जैसे मैं लग दे रहा हूँ यहाँ पे carbonate कि इसको बोलते carbonate iron ठीक है जिससे आपको formula of compound बनाने में problem नहीं आईगी यह लिख दिया bicarbonate iron ठीक है ना और लिख देता हूँ मैं sulfate phosphate ठीक है नाइट्रेट oxalate iron C2O4 2- इसको बोलते हैं oxalate iron है ठीक है इन बातों को ध्यान रखना नायिट्ड or oxalate हैं ना कार्गुनेट sulphate phosphate इस तरीके से अब कुछ आयंस मैंने लिख दिया है एक मैं बात और important बता रहा हूँ कुछ नाम भी याद अखना फैरस फैरिक किसे बोलेंगे स्टैनस स्टैनिक किसे बोलेंगे है ना क्यूप्रस क्यूप्रिक किसे बोलते हैं क्योंकि बच्चा इनमें confused रहता है पूरी chemistry में तो देखो यहाँ पर याद अखना cu प्लस 2 इसको बोलते हैं क्यूप्रिक ठीक है ना क्यूप्रिक आएं ठीक है ना और cu प्लस 1 इसको बोलते हैं क्यूप्रस ठीक है ना अब इसको बोलते हैं Fe plus 2, Ferrous, ठीक है, अब आपको लिखना आ जाए, Fe plus 3, Ferric, Sn plus 2, Stenus, Sn plus 4, Stenic, इस तरीके से, हैना, तो ये बातें आप याद अखने, Stenus, Stenic, ये याद अखोगे, तो आपको किलियर हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इनमें बच्चा confusion रहता कि कैसे करें, कैसे नहीं करें, सर, Ferrous, Ferric किसे बोलें, कभी-कभी लिखते आएगा, Ferrous Nitrate, हैना, अब Ferrous Nitrate बने आन बन गया, FEC2O4, सिंपल, इस तरीके से, तो इस तरीके से आपको बनाना है, तो आपको ये बात किलियर हो गई होगी, अब जो बात important है, chemistry में, वो important है, आपको simple molecular, molecular mass याद रखना, या आप molecular mass बोले तो, sorry, यहाँ पर atomic mass और atomic number, ये बहुत important है, ठीक है, तो ये आपको याद पड़े जैसे आपको मानलो हाइडोजन का बन हो गया, helium का 2 हो गया, lithium का 3 हो, lithium का 6 हो गया, helium का, sorry, atomic number 2 थे, ठीक है न, ये mass number लिखा हुआ है, 4, 7 आप लोग ये lithium का, ठीक है न, beryllium हो गया, 9 atomic mass होता है, 4 इसका atomic number होता है, तो simple इस तरीके से आपको लिखे हुए हैं, ठीक है number और mass, मतलब atomic mass आपको याद होना चाहिए, यदि chemistry आपको strong करनी है, तो ये बात आप जरूर करेंगे, ठीक है बचाबाटी, ये आपकी जम्मेदारी है, ये आपको next lecture में याद होने चाहिए, ठीक है, मैं आपसे पूछूँँगा जरूर, तो I hope आपको ये वीडियो में पढ़िए, फिर जाइए, फिर पढ़िए, जब तक की किलियर ना हो जाए, तो इसी के साथ ये वीडियो होता है, हम आप मिलते हैं आपसे इसी पिरकार की next वीडियो में, जिसमें topic करेंगे, हम significant figure, बहुत important है, ध्यान से समाझना और पढ़ना, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठी पिर करेंगे, ड् огрपने से इसी पिरूफ हो दो आए, हम से टास्राव ये ये वीडियो होता है, इसी पना से समाझना और पढ़ना, और चा की कि एversब कि कि लुएगोरा की कि आपारे, हम इसी द已經 पालिए, तक की कैसी, वीडियो हैं, तक के साथ पना से सरhtी है, उना सेयए,